हाँ तो दोस्तों एक और नई वीडियो लेके आचिक हूँ मैं आप सभी के सामने आपके अपनी चैनल ट्रिकी मैन पर तो गैज आप लोग के लिए बहुत अच्छी अपडेट है गोर्मेंट ओफ इंडिया की तरफ से इंडियन रेलवेज की तरफ से परधान मंतरी कोशल वि विकास योजना की help से free short term trainings दी जा रही है जिन भी बच्चों ने 10th class पास कर ली है अगर आप computer basic सीखना चाहते हो electrical के बारे में सिखना चाहते हो या फिर और बहुत सारी अलग अलग trades हैं उनके बारे में जानना चाहते हो तो ये free short term training आप लोग को जरूर attend करना ही चाहिए अब तक बहुत सारे बच्चों ने attend भी कर लिया और इस टाइप का government recognize certificate उन्हें मिल भी चुका है रेल कोसल विकास योजना का ये certificate आप देख सकते हो जो की government of India का official certificate है normal certification से काफी बहतरी ये certificate आप लोग को बिलकुल free में मिल सकता है limited time का ये offer है बहुत जल्दी आप लोग apply करना होगा सब कुछ इस वीडियो में मैं आप लोग को बता दूँगा किस तरीके से आपको apply करना है किन बातों को ध्यान रखना है कैसे आप लोग को certificate मिलेगा एक एक करके सारी detail इस वीडियो में हम देखेंगे अगर आप लोग कोई वीडियो अच्छी लगे एक like जरू करेगा अपने दोस्तों में इस वीडियो को share भी करिएगा वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बहुत interesting बात मैं आप लोग को बताना चाहूँगा कल मैं कुछ jobs के लिए सर्च कर रहा था तो मैंने LinkedIn पे जाके चेक किया तो देखा करीब 84,000 से जादा sales and business development की jobs available है LinkedIn platform पर इस टाइम पे बहुत सारी top companies lay off कर रही हैं employees को निकाल रही है और इस टाइम पे ये एक ऐसी field है sales and business development की जहाँ पे अभी भी hiring चल रही है और इंडिया के top companies पेटियम बिसलेरी जैसी companies hire कर रही है real level by an academy की help से मैंने काफी वीडियो में आप लोग को बताया है real level by an academy platform बट इस टाइम पे बहुत बहतरीन मोका है क्योंकि साड़े 900 से जादा job offers release हो चुके है business development के worth of 55 करोड पर एनम इन candidates को average package 5.8 LPA का लगा है और बहुत सारे बच्चों को 12 LPA का भी package लगा है जहां industry में 3 LPA का average package लगता है वहां real level के candidates को इतनी अच्छी opportunities मिली है और best part मैं अगर आपको बताऊं तो real level platform से बच्चे जॉब तो लही सकते हैं साथी साथ skills भी develop कर सकते हैं अब इनके real level के courses भी आप लोग को इनके platform पे देखने को मिल जाएगे जिसके लिए आप लोग free counseling session book कर सकते हो और जो experts हैं उनसे जान सकते हो ये course आप लोग के लिए कैसे beneficial हो सकता है इंडिया के best educators आपको मिल जाएगे practical course assignment आप लोग को देखने का मोका मिलेगा one on one mentoring मिलेगी आप लोग को इनके in courses में आप लोग एक बार check out जरू करेगा आप लोग देख सकते हो business development जो है वो एक universal skill है जो कि आने वाले time में grow ही होने वाली है अगर आप ये skill सीख लेते हो तो आपका फायदा ही फायदा है और आप लोग को real level तो help career है टॉप companies में job दिलवाने की upgrade बिसलेरी पेटियम जैसे companies में आप job ले सकते हो just 15 minutes आपको दिन की निकाल ली है और अपने लिए free counseling session book करना है आज ही link के वीडियो का description में है आप लोग एक बार check out जरू करेगा अगर आप अप ले लिए job search कर रहे हैं अब बात करते हैं रेल कोशल विकास योजना के अंदर जो आप लोग को short term free training प्रोइड की जा रही है वो किस तरीके से आप लोग को प्रोइड की जा रही है तो इसका link में आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा तो आप देख सकते हो notice for the application of role कोशल विकास योजना training program under पर्धान मंतरी कोशल विकास योजना for the training in the month of January अगर आप January month में ये training करना चाहते हो free of course तो इस वीडियो को आप आगे बढ़के देख सकते हो इस training के detail notification आप देखोगे इनकी official website पे आपको मिल जाएगी कल ही 7 December को notification आई है और last date apply करने की program में 20 December है उससे पहले पहले आप लोग को online ही apply करना होगा कोई fees नहीं देनी कोई exam आप लोग को नहीं देना directly आप लोग apply कर सकते हो यहाँ पे अगर हम बात करें एक short term training program है जो की different training centers में होने वाला है AC mechanics skills सिखाई जा रही है communication network से related skills सिखाई जा रही है जो बच्चे computer basic सिखना चाहते है जैसे MS word कैसे चलाते है spread sheet कैसे बनाते हैं यह सब आप सिखना चाहते हो तो आप लोग join कर सकते हो electrical वाले student diploma कर रहे हो civil engineering कर रहे हो या फिर electrical engineering कर रहे हो eligibility की बात करें तो अगर आप लोग उने 10th pass कर ली है और आपकी 18 years से minimum 35 years तक है इस बीच में apply कर रहे हैं तो आप लोग join कर सकते हो बस यह eligibility है इन चीज़ के लिए selection की बात करें तो आपकी जो 10th class में marks आए हैं उसी के basis पे आप लोग का इस program में selection होने वाला है बाकी हर मन्त यह program लोंच होता है इस महीने selection नहीं होता तो next month आप लोग apply कर दीजीगा और चैनल को subscribe रखेगा ताकि आपको notification मिल जाए इस चीज़ की application की बात करें तो अभी में आपको fill करके ही दिखा दूमा form कैसे fill करने है यहाँ पे कोई reservation नहीं है normal जो government की जो भी benefits होते है उनमे reservation की जाती है general वालों को नहीं मिलता है कभी CST वालों को नहीं मिलता है तो यहाँ पे reservation कोई भी नहीं है सब को मिलने वाला है फायदा attendance की बात करें 75% compulsory attendance होने वाली है course division की बात करें 18 days का यह course रहने वाला short time course आप लोग के लिए 55% आपको marks चीएंगे आप लोग का जब आप join कर लोगे इस program को तब आपके final exam हो सकते है जो भी आप यहाँ पे skill सीखोगे उसके basis पे other details की बात करें free of course यह training है यहाँ पे कोई charge नहीं किया जा रहा बट आप लोग जिस state में रह रहे हो आप लोग को manage करना होगा अपना खाना वगेरा वो आप लोग अपने घर में घर के आजपास अगर training center है तो आपको फायदा मिली जाएगा उस चीज़ का यहाँ पे कोई daily allowance वगेरा आप लोग को नहीं मिलेगा selection के बाद की यह process है पहले तो आपको selection कराना होगा इस program में अगर आप लोग join करना चाहते हो तो link में आपको वीडियो के description box में दे दूँगा तो आप लोग इस page पे आ जाओगे welcome to real koshal vikas yojna अब सारे questions के answer आप लोग को इसी page पे मिलने वाले है जैसे कौन apply कर सकता है who can apply इस पे click करके देख सकते हो कौन-कौन से institute के साथ registered है जिनमें आप लोग यह training कर सकते हो वो आपको मिल जाएगा कौन-कौन सी trades में आप लोग यह training कर सकते हो यह आप लोग को मिल जाएगा different-different trades हैं कौन सी trades कहां पे available है यह भी आप mention है जैसे computer basic अगर आप सीखना चाहते हो क्या सिखा जाएगा आपको word processing computer basics के बारे में स्प्राइडशिट के बारे में networking concept के बारे में यह सारी चीज़े मिल जाएगे आप लोग को इसी page पे आप लोग को मिल जाएगा option apply here का इस पे आप लोग को click करना होगा इस पे जैसे ही आप लोग click कर देते हैं एक बार मैं दुबार से click करके दिखाता हूँ आप लोग को apply here का option इस पे click करते हो तो आप लोग के सामने notification number आता है इस पे हम click करेंगे यहाँ पे state आजाएगी अब जिस भी state में आप रहते हो या फिर आप लोग relocate करना चाहते हो वह state आपको select करने for example हम उत्तरपदे select कर लेते हैं institute name आपको select करने आप जो भी skill सीखना चाहते हो उसके basis पे institute select कर सकते हो technical workshop हम लोग ने यह training search कर लिया और search किया तो search करने पे देख सकते हो इस institute में हमें यह skills सीखने का मोखा मिल रहा है और यहाँ पे date भी mention है कि 9 January से यहाँ पे आपकी training start हो जाएगी अगर आप लोग इस institute के लिए अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे तीन preference आप दे सकते हो थरम welding को दे रहेते हैं इस तरीके से तीन preference देने के बाद submit कर देना है यह preference आप लोग change नहीं कर सकते हो ok कर दीजेगा इसको ok करने के बाद आप लोग देख सकते हो हम लोग ने एक बार पहले apply कर दिया था इस लिए लिए लिखा रहा है you have already applied इस तरीके से आप लोग को apply करना है मैंने आपको detail बता दी पूरी process बता दी सारी detail आप लोग fill कर लीजेगा और अपने हिसाब से apply कर दीजेगा online ही कोई भी doubt आता है comment box में आप लोग मुझे पूछ सकते हो इस वीडियो में गाइस बस इतना ही thank you for watching